Nitish Kumar ने राहुल और खड़गे से मिलने का मांगा समय, Delhi में मचा हंगामा। रात को नीतीश की Rahul Gandhi के साथ बैठक की तैयारियाँ। तेजस्वी यादव ने तैयार किया मैदान, अब इंडिया करेगा बड़ा खेल। देश की राजनीति में बड़ा उलटफेर होता हुआ दिखाई दे रहा है। चुनाव परिणाम सामने आने के बाद अब एनडीए में बड़ी टूट होने वाली है। कई दल एनडीए का साथ छोड़ने की तैयारी कर रहे हैं और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण पिछले 10 साल की मोदी सरकार को माना जा रहा है। ईडी, आईटी और सीबीआई के दबाव में कई पार्टियाँ एनडीए में शामिल हुई थी, लेकिन अब बीजेपी खुद ही सत्ता से दूर दिखाई दे रही है। तो ये दल भी उसका साथ छोड़ने की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि इंडिया की सरकार बनने की उम्मीदें लगातार बढ़ती जा रही हैं। और इंडिया में शामिल दल पहले ही साफ कर चुके हैं कि जैसा उनके साथ हुआ वो वैसा ही करेंगे। ऐसे में कई दल तो पहले से ही पलटी मारने की तैयारी में है, लेकिन जिस नेता पर पूरे देश की नजर इस समय लगी हुई है वो है Nitish Kumar. Nitish Kumar की तेजस्वी यादव के साथ मुलाकात का वीडियो इस समय जमकर वायरल हो रहा है। विमान के अंदर हुई इस मुलाकात के दौरान तेजस्वी यादव ने इंडिया गठबंधन का मैसेज Nitish Kumar तक पहुँचा दिया है और नीतीश के चेहरे की मुस्कुराहट ने बता दिया कि वो इसे स्वीकार करने को भी तैयार है। और दावा किया जा रहा है कि Nitish Kumar ने राहुल और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष Mallikarjun Kharge से मुलाकात का समय मांगा है। वैसे तो Nitish Kumar दिल्ली आए हैं एनडीए की बैठक में शामिल होने के लिए। वो बैठक में शामिल भी हुए, बीजेपी के दिग्गज नेताओं के साथ उन्होंने मुलाकात भी की, लेकिन नीतीश के मन में कुछ और ही चल रहा है। दावा किया जा रहा है कि तेजस्वी के जरिए नीतीश ने कांग्रेस तक संदेश पहुँचा दिया है, क्योंकि इंडिया की सरकार में पीएम पद कांग्रेस के पास में ही आना है, इसलिए Nitish Kumar अब कांग्रेस के करीब आने की कोशिश में जुट गए हैं। कांग्रेस ने भी नीतीश को लेकर अपना रुख नरम कर लिया है। ऐसे में नीतीश के प्रस्ताव को भी कांग्रेस पार्टी ने स्वीकार कर लिया है। दावा किया जा रहा है कि देर रात Rahul Gandhi के साथ Nitish Kumar की बैठक होने वाली है। ये बैठक कहां होगी अभी ये तय नहीं है, लेकिन दोनों नेताओं की मुलाकात को तय माना जा रहा है। इसके बाद सुबह की बड़ी खबर सुनने को मिल सकती है। बैठक में इंडिया की सरकार बनाने की रणनीति पर चर्चा होगी, ये तय माना जा रहा है। वैसे इससे पहले इंडिया गठबंधन की बैठक भी होनी है और इस बैठक में भी नीतीश पर चर्चा होगी। Nitish Kumar की तरफ से भी अब साफ-साफ संकेत मिल रहे हैं कि वो एक बार फिर पलटी मारने की तैयारी कर चुके हैं और पलटी मारने से पहले वो कांग्रेस नेताओं के साथ अपने संबंधों को सुधारने में जुट गए हैं। लोकसभा चुनावों में जेडीयू को 12 सीटें मिली हैं और इसके जरिए Nitish Kumar ने यह भी बता दिया है कि बिहार में आज भी वो हर दल की जरूरत है। जो खबरें आ रही हैं उसमें कहा जा रहा है कि Nitish Kumar ने अपने 2-3 मांगों को तैयार किया है, जिसमें सबसे बड़ी मांग बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिए जाने की है।
इसके अलावा Nitish Kumar बिहार के लिए अलग से फंड की डिमांड भी कर सकते हैं। सरकार में वो मनमाफिक हिस्सेदारी भी मांग सकते हैं। Nitish Kumar की Rahul Gandhi से मुलाकात की खबर को लेकर बीजेपी हाईकमान भी चिंता में दिखाई दे रहा है। वैसे अभी तक किसी भी पक्ष की तरफ से इस बात का ऐलान नहीं किया गया है कि Nitish Kumar और कांग्रेस नेताओं के बीच बैठक होनी है, लेकिन कांग्रेस के अंदर जरूर इस बात के संकेत मिल रहे हैं कि आज रात को बहुत बड़ा उलटफेर होने वाला है। पीएम मोदी जो इस्तीफा देने के बाद निवर्तमान पीएम बन चुके हैं, अब वो जल्दी ही पूर्व पीएम बनने वाले हैं, क्योंकि इस बार इंडिया जो खेल बीजेपी के साथ खेलेगा उसका तोड़ बीजेपी के पास नहीं है। ऐसे में कहा जा रहा है कि एक तरफ नरेंद्र मोदी तीसरी पारी की तैयारी कर रहे हैं, मानकर चल रहे हैं कि उनके पास दो सौ बानवे सांसदों का समर्थन है, लेकिन कांग्रेस मोदी सरकार के साथ खेला करने की तैयारी में है। एनडीए में शामिल कई पार्टियां कांग्रेस के संपर्क में हैं, जिसमें से Nitish Kumar तो किसी भी समय पलटी मारने की तैयारी कर रहे हैं, जिसके बाद 8 जून के करीब दिल्ली में नई सरकार का गठन होगा तो वो इंडिया की सरकार बन सकती है। इंडिया में शामिल पार्टियों की तरफ से इसकी तैयारियां तेज कर दी गई हैं।